So good morning guys और current affairs के रिवीजन वाले सेशन में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न देखिए क्या है, वर्ल्ड किडनी डे ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 march को। एक्चुअल में march के दूसरे गुरुवार को ये मनाया जाता है। इस बार हमने 11 march को इसको मनाया। इसकी थीम थी living well with kidney disease. बताइए किसे इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? फिर से फिर से चार सालों के लिए चुन लिया गया थॉमस बक को। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लॉजेन स्विट्जरलैंड में। और यूनाइटेड नेशन के बाह्य ऑडिटर एक्सटर्नल ऑडिटर समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? यह हमारे चौदहवें नंबर के कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं। नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। जम्मू कश्मीर जब यूनियन टेरिटरी का दर्जा मिला था तो जम्मू कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर थे ये। फिर बताइए किसे 2021 फीफा अवार्ड से सम्मानित किया गया? फिर बताइए किसे 2021 के एफ I A F award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा अमिताभ बच्चन को। एफ I A F मतलब होता है federation international des archives de film. फिर बताइए डस्ट लिक नाम का जो अभ्यास है भारत और किस देश के बीच में हुआ? उज्बेकिस्तान। और ये दूसरा संस्करण था, ये अभी उत्तराखंड में हुआ था march में। उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद है, करेंसी सोम है, प्रेसिडेंट है शाउकत मिर्जियोयेव। और हाँ गाइज, इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर अनअकैडमी पर आपके लिए ला रहे हैं कुछ टॉप एंड अल्टीमेट बैचेस। तो अनअकैडमी का हर बैच कंडक्ट किया जाता है आपकी बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सभी बैचेस आपको मिलेंगे अनअकैडमी पर, जहां पर आप अपने फेवरेट teacher के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। तो अनअकैडमी की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क का डाउट फीचर के द्वारा teacher से अपने डाउट भी क्लियर करा सकते हैं। आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। तो अनअकैडमी पर टोटल 12 प्लस लैंग्वेजेस में क्लासेस कंडक्ट होती है। आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं, आप अपनी teacher के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं और लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं। ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही Subscription के साथ। तो आप आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। देखिए, अगर आप मेरा कोड जो है CRACKEXAM10 उसे यूज़ करेंगे तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। और आपको सभी बैचेस की लिंक और Subscription ये सब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे।
बताइए किस बैंक ने वियर एन पे कॉन्टैक्टलेस डिवाइस को लॉन्च डिवाइस को लॉन्च किया? एक्सिस बैंक ने। एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है। एमडीसी अमिताभ चौधरी है और टैगलाइन होती है बढ़ती का नाम जिंदगी। बताइए आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री का निधन हो गया था अभी, क्या नाम है उनका? हामिद बाकायको। आइवरी कोस्ट की देखो कैपिटल यामुसोक्रो और प्रेसिडेंट इसके कौन है? एलएसएन ओटारा। और अभी कोवैक्स योजना के तहत मुफ्त कोविड कोविड टीकों को मुफ्त कोविड टीकों का बैच प्राप्त करने वाला यह दूसरा देश बना था, पहला घाना था। भारत के मुख्य सांख्यिकीविद चीफ स्टैटिस्टिशियन ऑफ इंडिया के रूप में किसे नियुक्त किया गया? जीपी सामंत को। और स्टैटिस्टिक्स से याद रखो दो डे, एक तो नेशनल स्टैटिस्टिक डे होता है 29 जून को, एक वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे होता है, विश्व सांख्यिकी दिवस होता है कब? 20 अक्टूबर को। यह हर पाँच साल में एक बार होता है। अब बताइए किसने Ibrahim prize for achievement in African leadership 2020 prize जीता? तो आंसर होगा महामदो इस्सुफू। ये नाइजर के प्रेसिडेंट हैं, लेकिन अप्रैल में ये इस्तीफा दे देंगे और उनके बाद जो नए प्रेसिडेंट होंगे वो हैं मोहम्मद बेजूम। नाइजर की कैपिटल नियामी है। अब बताइए मैटी यानी कि ministry of electronics and information technology के द्वारा जारी डिजिटल पेमेंट स्कोर कार्ड की सूची में लगातार तीन महीनों तक कौन सा बैंक टॉप पर रहा? State bank of India. बढ़ते आगे। फिर बताइए किस देश के एक समाचार चैनल ने देश के पहले ट्रांसजेंडर समाचार प्रस्तुतकर्ता यानी कि न्यूज़ एंकर को अपॉइंट किया? तो आंसर होगा बांग्लादेश ने। और उन ट्रांसजेंडर का नाम है तशरुआ आनंद शिशिर। बताइए किस राज्य सरकार ने मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना को शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा Rajasthan. और किस भारतीय को अमेरिका के व्हाइट हाउस मिलिट्री ऑफिस का निदेशक नियुक्त किया गया? मजू वर्गीस को। अच्छा बताइए विमेन इन बिजनेस 2021 की रिपोर्ट के अनुसार वरिष्ठ प्रबंध निदेशक के रूप में कार्य करने वाली महिलाओं के मामले में भारत कितने स्थान पर रहा? तीसरे स्थान पे। पहले पे फिलीपींस, दूसरे पे साउथ अफ्रीका। और अभी जो पेन फ्री माइंडसेट नाम की बुक आई है उसके लेखक कौन है? डॉक्टर दीपक रविंद्रन। और भारतीय सेना ने अपना पहला कम्युनिटी रेडियो स्टेशन जिसका नाम है रेडियो चिनार, ये कहाँ पे शुरू किया? सोपोर, जम्मू कश्मीर में है ये। और भारतीय अमेरिकी नौरिन हसन को किस बैंक के पहले उपाध्यक्ष और मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में नामित किया गया? तो आंसर होगा Federal Reserve Bank of New York. अच्छा बताइए किस राज्य में स्वयं सहायता समूहों यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए मिशन शक्ति नाम से एक नया विभाग स्थापित किया गया? तो आंसर होगा उड़ीसा। और किसे यील्ड प्लेटफॉर्म लॉन्च करने की घोषणा की थी? एक्सिस सिक्योरिटीज ने। बढ़ते आगे।
तो चलिए कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, स्मार्टफोन ब्रांड है टेक्नो, इसने अभी किसे अपना भारत में ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा आयुष्मान खुराना को। बताइए राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद यानी कि एडवाइजरी काउंसिल की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? पीयूष गोयल ने की। और इस बैठक का, इस परिषद का जो उद्देश्य है वो है भारत में स्टार्टअप, जो नए नए स्टार्टअप्स हैं उनको बढ़ावा देना, उनको सपोर्ट करना। बताइए किस बैंक ने अपनी तरह का पहला भुगतान समाधान पेशकश करने के लिए मास्टर कार्ड के साथ समझौता किया? तो आंसर होगा आरबीएल बैंक ने, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में, सीईओ विश्ववीर आहूजा है। और मास्टर कार्ड का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, इसके कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? अजय बंगा। बताइए कौन सा देश विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा 2021 में? अमेरिका। ये नवंबर में होगी। अच्छा, इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लॉजेन स्विट्जरलैंड में। फिर फिर बताइए फेसबुक ने किस राज्य में स्थित 32 मेगावाट अक्षय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी परियोजना खरीदने के लिए एक घरेलू कंपनी है क्लीन मैक्स, उसके साथ समझौता किया? तो आंसर होगा किस राज्य में स्थित? कर्नाटक राज्य में स्थित। बताइए सभी ग्रामीण परिवारों को नल का जल कनेक्शन प्रदान करने की योजना बनाई अभी 2021-22 तक, तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने। और भारतीय रेलवे ट्रेनों और स्टेशनों का जो परिसर होते हैं, जो प्रीमिसेस होता है उनका, वहाँ पे अगर आप फेस मास्क लगाकर नहीं जाओगे तो फिर आप पे जुर्माना लगाया जाएगा कितने का? पाँच सौ रुपये का। बताइए एशियन वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में 119 किलोग्राम भार उठाकर क्लीन एंड जर्क में एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया किसने? मीराबाई चानू ने। ये चैंपियनशिप हो रही थी ताशकंद में। बताइए भारत ने अपने पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान में सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता किया? तो आंसर होगा फ्रांस के साथ। और इस गगनयान मिशन का उद्देश्य है 2022 तक भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में ले जाना। बताइए किस देश ने 15 साल से कम उम्र के बच्चों से दुष्कर्म को दंडनीय अपराध बताते हुए कानून पारित किया? तो आंसर होगा फ्रांस ने, और ऐसा करने वालों को 20 साल की सजा सुनाई जाएगी। बढ़ते आगे स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे। बताइए फुटबॉल खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला का नाम क्या है? मारा गोमेज है, यह अर्जेंटीना से। भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त हाई कमिश्नर कौन बने थे बताओ? अलेक्जेंडर एलिस। और गायत्री कुमार है वहाँ पे, यानी कि ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त। बताइए मणिपुर हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम क्या है? पीवी संजय कुमार है। और यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड का सद्भावना राजदूत गुडविल एम्बेसडर किसे बनाया गया? ये रशिया के एक सुपर मॉडल है जिनका नाम है नटालिया वोडियानोवा। और यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड का हेडक्वार्टर मिलेगा न्यूयॉर्क में। बताइए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल, ये नई बनी है, एनगोजी ओकोन्जो इवेला नाम है इनका, पहली महिला अध्यक्ष बनी है इसकी, इंपॉर्टेंट नाम है ये।
और अमेरिका के पहले सेकंड जेंटलमैन कौन बने? डगलस एमहॉफ। कमला हैरिस के हस्बैंड है ये। कमला हैरिस कौन है? अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति। बताइए जॉर्जिया की कैपिटल क्या है? तबलीसी। और जॉर्जियाई लारिया की कैपिटल है। और प्रधानमंत्री इरा और प्रधानमंत्री इराकली गरीबशविली। घाना की कैपिटल क्या है? अक्रा है। कैपिटल घानियन केडी है। और भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क कहाँ पे खुला है? तेलंगाना में। अब बताइए 2021 को शिक्षा का वर्ष किसने घोषित किया? घोषित किया। आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश ने। बढ़ते आगे। अच्छा, डेज की बात करते हैं। बताइए world elder abuse awareness day ये मनाया जाता है 15 जून को, जिसकी थीम रही थी लिफ्टिंग अप वॉइसेस। और आप याद रखना 1 अक्टूबर को international day of older person के रूप में मनाया जाता है। बताइए ग्लोबल विंड डे ये होता है 15 जून को। और अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेक्षण दिवस यानी कि international day of family remittance ये 16 जून को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी building resilience in times of crisis. एक अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस भी होता है जो 15 मई को होता है। बताइए विश्व मरुस्थलीकरण व सूखा रोकथाम दिवस ये कब होता है? ये 17 जून को होता है। और इसी को इंग्लिश में बोलते हैं world day to combat desertification. अच्छा, इसकी थीम क्या रही? Food feed fibre the link between consumption and land. बताइए ऑटिस्टिक प्राइड डे ये 18 जून को होता है। याद रखें आप, एक वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे भी होता है जो 2 अप्रैल को होता है, जिसकी थीम थी द ट्रांजिशन टू एडल्टहुड. अब हमने कहा ऑटिस्टिक प्राइड डे कब होता है? 18 जून को। 18 जून से कुछ याद आ रहा है? कर्नाटक की सरकार ने मास्क दिवस मनाया था 18 जून को ही, और 18 जून को ही सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे भी होता है। फिर बताइए विश्व सिकल सेल दिवस ये होता है 19 जून को, और विश्व शरणार्थी दिवस ये कब होता है? ये होता है 20 जून को, जिसकी थीम थी एवरी एक्शन काउंट्स। बताइए इंटरनेशनल योगा डे ये तो 21 जून आप जानते ही हो, और क्या थीम रही थी इसकी? Yoga for health, yoga at home. फिर बताइए वर्ल्ड म्यूजिक डे कब होता है? ये 21 जून को ही होता है, और 21 जून को ही वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे भी होता है। अच्छा, United Nation public service day संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस कब होता है? 23 जून को होता है, और 23 जून को ही इंटरनेशनल विडो डे, अंतरराष्ट्रीय विधवा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, थम्स अप ज़रूर कीजिएगा, और अपने फ्रेंड्स के साथ में या जो भी आपका व्हाट्सएप पे स्टडी ग्रुप है वहाँ पे इसको शेयर ज़रूर करना। आप कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम उनको कल सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन आपके सामने।